दोस्तो ऐसी खबर आ रही है कि इंडिया के मिजिस्ट्री आव डिफेंस 6.9 नेक्स जनरेशन क्लिमेशनल सम्मरीन स्कोप परजाइट 75 आई प्रोग्राम के एंडर खरीदने के लिए रिक्वेस्ट फर प्रोपोजल इशू करने जा रही है ये रिक्रेस्ट फर प्रोपोजल इस साल के मिड तक इशू कर दिया जाएगा डिफेंस एकुसेशन फांसिल ने इस साल स्टेट ओंड माज़गौन डॉक्याड लिम्टेड अम्डियल और रास्रन एंटू प्रो जैसे कमपनिस को स्ट्रेटिक पार्टनर्स के तौर पर स्ट्रेट को बनाने का काम मिलेगा और लार्सन टूप्रो को दो स्ट्रेट को अपने ड्राइड डॉक यार्ड्स में बनाने का काम मिलेगा ताकि दोनों शिप यार्ड्स में पैरलेट कंस्ट्रक्शन हो सके ताकि स्ट्रेटिक्शन टाइम और कंस्ट्रक्शन टाइम को कम क किया जा सके और इसके साथ ही ऐसा करने से दोज़र ताइस बतीस तक इन सभी संब्रेंश की डिलिवरी इंडिया नेवी को मिल जाएगी इसे पहले इंडिया नेवी के रिक्वेस्ट फर इंफ्रमेशन प्रसेस को रिस्पॉंस करते हुए और इजनल इक्विमेट सेंदिया सिमरीन को औफर दिया था और स्पैन ने अपनी सेटी समब्रेंश कॉफ मजंद रिया था और अपनी क dio दा है जांद इसके साथ ही वेलो स्पेस लेड़ीटरीज़ने फ्राइटे को एक ट्रीक ट्रिप साइन किया है जिसमें वो सारस माज्ट टू एक को मिलकर डिजाइन डिवेल्प और प्रिड्यूस और मेंटेन करने वाले हैं यह क्राफ्ट इंडियन डिफेंस सर्विसे स्वील आवियेशन और टायर थ्री सिटिस के बीच में रिइंगल पने अक्टिविटी के मुझबूत करने के लिए बनाया जाएगा यह MOU H.A.L.K. डिरेक्टर और N.A.L.K. डिरेक्टर के बीच में साइन किया गया है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में इतना ही प्लीस लाइक शेर और सब्सक्राइब अगर आप कोई वीडियो अच्छी लगे तो आप इसको जू लाइक और शेर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो जैहंद बंदे मात्रम